हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका टेक्निकल अंकित में और मेरा नाम है अंकित और आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो गाइस, यहाँ हमारे vivo Y20G में एक नया अपडेट आ चुका है जिसका वर्जन है 6.71.1। तो गाइस, ये बिल्कुल नया अपडेट है vivo Y20G में। और गाइस, आज की इस वीडियो आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप इस अपडेट को DOWNLOAD कर सकते हो और कैसे अपने vivo Y20G में इंस्टॉल कर सकते हो। तो गाइस, वीडियो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग होने वाली है, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो एंड तक देखिएगा। और गाइस, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, आपको करना क्या है, सिंपली अपने क्रोम ब्राउज़र पे जाना है और क्रोम ब्राउज़र पे जाने के बाद आपको सिंपली सर्च बार पे सर्च करना है vivo system update. तो गाइस, आपको सिंपली ये सर्च करना है। तो जैसे ही आप ये सर्च करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ फर्स्ट वेबसाइट है जो कि वीवो की ऑफिशियल वेबसाइट है जिसका नाम है सिस्टम अपडेट वीवो इंडिया। तो आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ वीवो के काफ़ी सारे फ़ोन अवेलेबल हैं। तो गाइस, यहाँ एक ऑप्शन होगा please select the product model, तो आपको इस पर क्लिक करना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ वीवो की सारी सीरीज़ आ चुकी है। तो गाइस, यहाँ हमको अपने vivo Y20G में अपना नया अपडेट DOWNLOAD करना है। तो आपको सिंपली यहाँ वाई सीरीज़ सेलेक्ट कर लेना है। तो गाइस, जैसे ही आप यहाँ वाई सीरीज़ सेलेक्ट कर लो तो यहाँ वाई सीरीज़ के सारे मॉडल आ जाएंगे। यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ हमारे वाई सीरीज़ के सारे मॉडल आ चुके हैं। तो गाइस, यहाँ आपको सिंपली Y20G find करना है। तो गाइस, आपको सिंपली स्क्रॉल करना है और गाइस, स्क्रॉल करने के बाद यहाँ आप देख सकते हो, ये रहा हमारा vivo Y20G। तो आपको सिंपली इस पर क्लिक करके इसे सिलेक्ट कर लेना है। तो गाइस, जैसे ही आप यहाँ Y20G select कर लो तो आपको यहाँ ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ हमारा vivo Y20G का मॉडल आ चुका है। और गाइस, उसी के नीचे यहाँ आप देख सकते हो, ये रहा हमारा नया अपडेट का वर्जन जो कि है 6.71.1। तो गाइस, ये बिल्कुल नया अपडेट है जो कि हमारे vivo Y20G में आ चुका है। और गाइस, उसी के नीचे यहाँ देख सकते हो, यह रिलीज डेट लिख रखी है जो कि जुलाई में 22 तारीख को ये अपडेट आया है हमारे vivo Y20G में। और गाइस, उसी के नीचे यहाँ देख सकते हो, यह फाइल साइज़ दे रखा है जो कि तीन हज़ार तीन सौ उनहत्तर एम बी इसका फाइल साइज है। ये लगभग साढ़े तीन जी बी के आसपास ये अपडेट है। और गाइस, उसी के नीचे आप देख सकते हो, यहाँ DOWNLOAD का ऑप्शन है, तो आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है।
तो गाइस जैसे ही आप यहाँ DOWNLOAD वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ आप देख सकते हो यहाँ हमारा नया अपडेट DOWNLOAD होने लगा है, जो कि हमारा vivo Y20G का अपडेट है। तो गाइस आपको सिंपली इस अपडेट को DOWNLOAD होने देना है। और गाइस मेरे को यहाँ अपडेट DOWNLOAD नहीं करना है तो मैं यहाँ सिंपली इस अपडेट को कैंसिल कर दे रहा हूँ। तो गाइस जैसे ही आपका ये अपडेट DOWNLOAD हो जाए तो आपको सिंपली अपनी होम स्क्रीन पे जाना है। और गाइस होम स्क्रीन पे जाने के बाद अब आपको करना क्या है, तो गाइस जैसे आपके अपडेट DOWNLOAD हो जाए तो आपको अपने फाइल मैनेजर पे जाना है। और फाइल मैनेजर पे जाने के बाद जहां आपने इस अपडेट को DOWNLOAD किया होगा आपको सिंपली उस फाइल को खोल लेना है। तो गाइस जैसे आप उस फोल्डर को खोल लो तो आपको सिंपली उस अपडेट पे होल्ड क्लिक करके उसे एक्सट्रैक्ट कर लेना है। तो गाइस जैसे आप उसे एक्सट्रैक्ट कर लो तो आपको सिंपली उस पर क्लिक करके उसे अपने एसडी कार्ड में मूव कर देना है। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में एसडी कार्ड नहीं है तो गाइस आप उसे अपने इंटरनल में भी पेस्ट कर सकते हो। तो गाइस जैसे आप ये काम कर लो तो आपको सिंपली अपने सेटिंग के ऑप्शन में जाना है। और सेटिंग के ऑप्शन में जाने के बाद आपको अपने सिस्टम अपडेट में जाना है। और गाइस सिस्टम अपडेट में जाने के बाद यहाँ कॉर्नर में सेटिंग का ऑप्शन होगा, आपको इस पर क्लिक करना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ एक ऑप्शन होगा लोकल अपग्रेड का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। तो गाइस जैसे आप इस पर क्लिक करोगे और जो आपने अपडेट को मूव किया होगा अपने एसडी कार्ड या इंटरनल में, तो वो आपका अपडेट यहाँ आ जाएगा। तो आपको सिंपली इस पर क्लिक करके उसे अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। तो गाइस अगर आपका अपडेट यहाँ नहीं आता है तो आपको सिंपली अपना फ़ोन रीस्टार्ट करना है और दोबारा से अपने लोकल अपग्रेड में आ जाना है। तो गाइस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें और साइड में बेल आइकन प्रेस ज़रूर करें ताकि आपको मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी मिल जाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.